राजस्थान के आदिवासी अंचल सीट काफी चर्चाओं में रही। यहां से भारत आदिवासी पार्टी के rajkumarroat ने भाजपा प्रत्याशी पूर्व मंत्री महेंद्र जी सिंह मालवीय को बड़े मार्जिन से हराया और इंडिया गठबंधन के सहयोग से चुनाव लड़े rajkumarroat ने sach bedhadak से खास बातचीत करते हुए आदिवासी अंचल की प्राथमिकताएं और साथ ही आगे पार्टी के स्टैंड को लेकर खुलकर बातचीत की।
साल की उम्र में विधायक बने, आदिवासी अंचल से आते हैं, फिर 31 साल की उम्र में लगातार दूसरी बार विधायक बने और किसी जो पार्टियों का नाम आता है सामने कांग्रेस या बीजेपी से नहीं है वो। और 31 साल की उम्र में जब अभी लोकसभा चुनाव हुए तो डूंगरपुर बांसवाड़ा जो एक आदिवासी अंचल की सीट मानी जाती है, कड़ा मुकाबला था और वहां पर शानदार जो जीत दर्ज किए हैं वो हैं rajkumarroat. भाई साहब बधाई हो आपको जो सांसद बने हो।
धन्यवाद। आपके चैनल के माध्यम से जुड़े हुए सारे दर्शकों को मेरी ओर से जोहार। साथ ही मेरे संसदीय क्षेत्र बांसवाड़ा डूंगरपुर के जो साथी चैनल को देख रहे हैं, आप सबको दिल से आभार। आपने एक ताकत ऐसी बनाई है कि ये चर्चा पूरे देश के अंदर है, राजस्थान में तो है ही है, लेकिन पूरे देश के अंदर है। मुझे खुशी इस बात की है कि जनता ने इस बार ऐसा रगड़ा निकाला है कि जिस डूंगरपुर बांसवाड़ा,
ये रगड़ा शब्द भी काफी चर्चा में रहा था और आदिवासी जो अंचल है उसने आपको भरपूर प्यार दिया। अब आप आदिवासी जनता के लिए किस तरह के विजन के साथ दिल्ली जा रहे हैं और राजस्थान को किस तरह से प्राथमिकता पर रखेंगे?
देखो मैं बात आपके जो सवाल है उसका जवाब देने से पहले बताना चाहूंगा कि डूंगरपुर बांसवाड़ा को आज से 5 साल पहले और ठीक है ये जो समझा जाता था, और आज डूंगरपुर बांसवाड़ा का जो नाम आता है तो लगता है कि नहीं लोग हैं। और मुझे मेरी जनता पे गर्व है। पूरे देश के अन्य इलाकों में जो चुनाव हुआ, मैं बिना खर्चे का चुनाव, हो सकता है मेरे गाड़ियों पेट्रोल का टेंट का हुआ होगा, लेकिन कई ऐसे इलाके हैं जहां अरबों रुपया करोड़ों रुपया खर्चा हुआ है, लेकिन जनता ने नकार दिया है। दूसरी जगह क्या हमारा बागीदौरा बांसवाड़ा के अंदर भी देख सकते हो,
जिस तरह से सरकार रिपीट की बात कर रहे थे, राजस्थान में कई सालों से सरकार रिपीट नहीं हो रही और 84 का अब जिक्र हुआ, आपने लगातार 2 बार जीत कर वो मिथक तोड़ दिया और अब वापस से उपचुनाव हो रहे हैं।
बिल्कुल बागीदौरा में निकल के 84 का, मैं 84 से दोबारा भी उपचुनाव होंगे अवश्य। हम डंके की चोट पे, वहां जनता जागरूक है, जनता खुद लड़ेगी। और क्यों लड़ रही है और जनता को पता है कि हमारा हितैषी कौन है, अहितैषी कौन है।
महेंद्रजीत सिंह मालवीय का जो नाम लगातार आते रहता है, कांग्रेस के कद्दावर नेता रहे हैं, अभी लोकसभा चुनाव से पहले पार्टी बदली और उनको हार का सामना करना पड़ा, आपने ही हराया। क्या लगता है कि आदिवासियों को एक बड़े नेता के रूप में थे और अब इस तरह से उनकी हार, अब ना विधायक बचे हैं और सांसद में आपने हरा दिया, तो हार के लिए किन मतलब बताएंगे वो कारण, लेकिन आपको क्या लगता है क्योंकि आपने उनको टक्कर देते हुए जो बड़े मार्जिन से जीत दर्ज की है?
देखो, जनता ने ठान लिया था जनता के बीच में रहेगा, इसको हम आगे बढ़ाएंगे। आदिवासी अंचल के आरक्षण पॉलिसी को लेके बात करेगा, इसको आगे बढ़ाएंगे। जो आरक्षण बेचने का काम करता था उनको घर पे बिठाने का काम किया। जो कुपोषण पे, शिक्षा को लेके, आदिवासी कल्चर को लेके, हिस्ट्री को लेके बात करेगा, उसको आगे बढ़ाएंगे। जनता ने ठान लिया था। कारण यही रहा कि इन लोगों ने आज तक आदिवासी समाज का भला नहीं किया।
कांग्रेस का जो आपको सपोर्ट मिला है, हालांकि गठबंधन नहीं हो पाया वहां पर, लेकिन जो कांग्रेस का सपोर्ट है आपको मिला है, क्या आप मानते हैं कि वो भी एक जीत का कारण रहा आपके लिए?
देखो, अवश्य हम लोग तो इंडिपेंडेंट चुनाव लड़ रहे थे, लेकिन कांग्रेस इंडिया गठबंधन का जो सहयोग रहा, हम जीतते श्योर, लेकिन इंडिया गठबंधन के सहयोग की वजह से हम अच्छी खासी लीड से जीते हैं। बिल्कुल ये हम मानते हैं कि लीड जो मिली है वो इंडिया गठबंधन का सहयोग रहा, लेकिन अगर बाई चांस स्वतंत्र भी लड़ते तीनों तो हम श्योर जीतते।
यही इसी में से एक सवाल ये है कि इंडिया के लिए आपने कहा कि गठबंधन इंडिया के साथ है, अलायंस के साथ है, लेकिन गठबंधन हम चुनाव में आगे नहीं करेंगे। पहले भी इंडिपेंडेंट लड़े थे, अभी भी आगे, क्योंकि अभी उपचुनाव होने हैं राजस्थान में, आपकी आदिवासी सीट पर भी होना है और आगे भी कई सारी चीज़ें चुनाव इस तरह के, इंडिया अलायंस को लेकर क्या कहेंगे आप? क्या उनके साथ मिलकर आगे भी चुनाव लड़ेंगे या इसी तरह से सपोर्ट के सहारे आगे जाएंगे?
देखो, उस समय की जो परिस्थितियां रहेगी उस हिसाब से विचार किया जाएगा। कुछ मुद्दों के आधार पर अगर गठबंधन की बात होती है तो ठीक है, विचार करेंगे, बाकी स्वतंत्र चुनाव लड़ेंगे।
सवाल कि अभी लगातार जो मुलाकात आप मुलाकात जो कर रहे थे, पहले सीएम पूर्व मुख्यमंत्री अशोक गहलोत से, उसके बाद आज भजनलाल शर्मा से जब मुलाकात की, तो ये क्या सियासी गलियारों में एक चर्चा सी बनी हुई है कि इंडिया से नाराज़ हैं, कांग्रेस से नाराज़ हैं, क्या इसका खंडन किस तरह से करेंगे या फिर नाराज़गी वाली बात है?
हर मुलाकात को राजनीतिक नजरिए से देखना उचित नहीं है। गहलोत जी से मेरी मुलाकात जरूर हुई थी, मेरे पायलट जी से, डोटासरा जी सबसे, हमारे पूर्व मुख्यमंत्री रहे, उनका स्वास्थ्य ठीक नहीं था और मैं पिछले 5 साल के साथ उनके साथ में उनके मार्गदर्शन में हमने काम किया। कुछ अच्छे अनुभव भी रहे, कुछ बुरे अनुभव भी रहे। मेरा फर्ज बनता था उनसे मुलाकात करना, मैंने मुलाकात की। भजनलाल जी इस स्टेट के मुख्यमंत्री हैं और स्टेट की जनता उनसे आशा लगा के बैठी हुई है, आदिवासी अंचल की जनता भी इनसे आशा लगा के बैठी हुई है कि आप मुख्यमंत्री बने हो और आदिवासी इलाके के लिए क्या करोगे, वहाँ की बेरोजगारी के लिए, वहाँ के एजुकेशन के लिए, वहाँ के डेवलप के लिए क्या करोगे। और वहाँ के एज ए वाहक के रूप में हम लोग हैं, तो हमारी जिम्मेदारी बनती है कि मुख्यमंत्री जी को उस क्षेत्र की हर समस्या बताना।
धन्यवाद आपका Rajkumar रोत साहब, एमपी बन गए और उम्मीद है कि आप जो बातें और जो मुद्दे लेकर जा रहे हैं वो पूरे हों। वीडियो जर्नलिस्ट हरिशंकर त्यागी के साथ सुनील यादव, sach bedhadak, जयपुर।